जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। Archana ka Krishan gungan चैनल पर आपका स्वागत है। अब मैं आपको श्री शिव महापुराण का छठा अध्याय सुना रही हूँ। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, हमें तथा विष्णु को परस्पर लड़ते देखकर प्रलयकालीन प्रज्वलित बड़ वाग्नि के समान शिवजी अचानक उस स्थान पर प्रकट हो गए। मैं उनकी उपमा किससे दूं? उनके उस परम तेजस्वी स्वरूप को देखकर हम दोनों ने परस्पर युद्ध बंद कर दिया। उसमें विष्णु अत्यंत भयभीत तथा आश्चर्यचकित होकर मुझसे कहने लगे, हे ब्रह्मा, यह निस्सीम तेज कहाँ से आ रहा है? अब हम दोनों में से जो भी इसके आदि और अंत को देख लेगा, उसी को सबसे बड़ा और सबका स्वामी स्वीकार कर लिया जाएगा। हमें तो यह तेज आदि और अंत रहित जान पड़ता है। अच्छा, तुम इस तेज के ऊपर की ओर जाओ और हम नीचे की ओर जाते हैं। हे नारद, विष्णु की ये बात सुनकर मैंने भी स्वीकार कर ली। तब हम दोनों हंकारी उस तेज के आदि और अंत को देखने के लिए एक दूसरे से भिन्न दिशाओं में चल पड़े। हे पुत्र, जो कार्य हंकार की अवस्था में किया जाता है वो कभी पूर्ण नहीं होता और उसका फल कभी भी अच्छा नहीं होता। जब तक मनुष्य हंकार को नहीं त्याग देता तब तक उसे किसी भी कार्य में सिद्धि प्राप्त नहीं होती है। हमारे और विष्णु के इस चरित्र को जो प्रातःकालीन हाथ पांव धोकर ध्यान में लाता है, उसे इस लोक में सुख, आरोग्य तथा परलोक में श्रेष्ठ गति की प्राप्ति होती है। हे नारद, हम और विष्णु एक दिव्य सहस्र वर्ष पर्यंत उस दिव्य ज्योति के आदि अंत को ढूंढते रहे, परंतु हम दोनों में से किसी को भी कुछ पता न चला। हम निराश होकर अपने स्थान पर लौट पड़े, परंतु एक आश्चर्य की बात और हुई कि जिस स्थान से हम चले थे, हम हमें उस स्थान को ढूंढने में भी वो स्थान नहीं दिखाई दिया। अतः हम एक सहस्र दिव्य वर्षों का समय अपने पहले के स्थान को ढूंढने में लग गया। उस समय हमें इस बात का भली भांति ज्ञान हो गया कि हमारे भी ऊपर कोई और बड़ी शक्ति है जो हमसे भी उत्तम और पुरातन है। यह बात ध्यान में आते ही हम दोनों उस पवित्र निर्विकार स्वरूप की शरण में गए और परस्पर शत्रुता को त्याग कर भक्ति भाव से उस परम स्वामी की स्तुति करने लगे। हम दोनों की प्रार्थना को सुनकर आकाशवाणी हुई कि हे ब्रह्मा, हे विष्णु, तुम दोनों योग साधना करो। हे नारद, उस आकाशवाणी को सुनकर हम दोनों ने योगाभ्यास करते हुए उस अलक्षित स्वामी की स्तुति में इस प्रकार कहना आरंभ किया, हे स्वामी, हम दोनों ने आपकी माया के वशीभूत होकर अपने को सृष्टि का उत्पन्न करता समझ लिया था। अब हम अपने अभिमान को त्याग कर आपको दंडवत करते हैं। आप हमें अपना सेवक जानकर कृपा कीजिए और प्रकट होकर अपना दर्शन दीजिए। जिस समय हम लोग इस प्रकार स्तुति कर रहे थे, उसी समय हम दोनों को गूढ़ शब्दों में से किसी ने कुछ प्रेरणा दी, परंतु हम उसके तात्पर्य को नहीं समझ पाए। अब हमने दंडवत प्रणाम करते हुए पुनः प्रार्थना की, हे प्रभु, हमारे सन्मुख आकर साकार रूप में प्रकट होकर हमें दर्शन दे, क्योंकि आपकी गूढ़ प्रेरणा को समझने में हम दोनों ही असमर्थ हैं। हमारे इस प्रकार कहते ही भगवान सदाशिव साक्षात रूप में प्रकट होकर हमें वो सब रूप दिखाया जिसके दर्शन पाकर संपूर्ण संसार मोहित हो जाता है। तद उपरांत प्रणव अथवा ओंकार शब्द प्रकट हुआ। भगवान सदाशिव की माया जानने में असमर्थ होने के कारण हम उसे भी समझने में असमर्थ रहे। कुछ देर पश्चात जब उस प्रणव के चार भाग हुए और उसके भीतर के सगुण रूप भगवान त्रिशूल पाणी प्रकट हुए, उस समय हमने ये समझा कि इस प्रणव के जो आकार, उकार तथा मकार अक्षर हैं, उनके नाद तथा बिंदु का यह अर्थ है कि पहला अक्षर अर्थात आकार लिंग की ज्योति है, दूसरा अक्षर उकार उस ज्योति का मध्य है, जो आधी मात्रा में नाद रूप है, वह उस लिंग ज्योति का मस्तक है और जो बिंदु है, वह संपूर्ण लिंग का ज्योति स्वरूप है। उसका वर्णन इस प्रकार से किया जा सकता है कि आकार से ऋग्वेद, उकार से यजुर्वेद, मकार से सामवेद और नाद से अथर्ववेद तथा बिंदु से ब्रह्म विद्या का स्वरूप बना है। यह संपूर्ण सृष्टि में सर्वोत्तम है। उसी से विषातन कहा जाता है। उसी प्रणव में तीनों लोकों की स्थिति है। वह कभी भी नष्ट नहीं होता है। ब्रह्मा से लेकर तृण प्रत्यंत सभी जीव तथा वस्तुएँ उसमें स्थित रहती हैं। ढूँढने पर भी प्रणव के लिंग को प्राप्त नहीं किया जा सकता है तथा वेद तथा अठारह पुराणों में भी उसका भीतर विद्यमान है। इसी के साथ मैं आपको शिव पुराण का सातवां अध्याय भी सुना रही हूँ, जिसमें ब्रह्मा और विष्णु को भगवान शिव के दर्शन होते हैं। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे नारद, इस प्रकार निर्विकार तथा निराकार पार ब्रह्म की बहुत प्रकार से स्तुति करने के उपरांत हमने उनसे भी यह प्रार्थना की कि हे प्रभु, आप हमारे समक्ष अपने स्वरूप को प्रकट कीजिए। मेरी तथा विष्णु जी की ये प्रार्थना सुनकर भगवान सदाशिव अपनी परम शक्ति सहित उसी क्षण प्रकट हो गए। उनका शरीर श्वेत पत्थर के समान गौर था। वे उस शरीर पर भस्म मले हुए थे। उनके वाम अंग में आदि शक्ति महामाया सर्वोत्तम वस्त्र अलंकारों को धारण किए हुए विराजमान थी। इस प्रकार जब उन्होंने अपना दर्शन दिया तो उनके स्वरूप को देखकर हम दोनों को इतना आनंद हुआ कि उस प्रसन्नता में हमारी आंखों से आंसू निकल पड़े और वाणी गदगद हो गई। कुछ देर पश्चात हम अपनी चैत्यता को प्राप्त हुए तो हमने हाथ जोड़कर उनकी स्तुति करते हुए कहा, हे प्रभु, हमारा ये पारस्परिक विवाह शुभ ही हुआ जो हमें परम प्रभु के दर्शन प्राप्त करने का सौभाग्य मिला। निश्चय ही हमारे शुभ कर्मों का उदय हुआ है जो हम आपको देखकर लोक और परलोक का आनंद प्राप्त कर रहे हैं। हे प्रभु, हमसे भी जो अपराध हुआ है उसे आप कृपा करके क्षमा कर दीजिए। हम में से जो भगवान सदाशिव को अपने स्वामी स्वीकार करते हैं तथा अत्यंत नम्रता पूर्वक अपने हाथ को जोड़ते हुए आपकी महान महिमा का वर्णन किया, तत्पश्चात हम अपने मस्तक को नीचे झुकाए हुए उनको चरणाविंदों में
प्रणाम करते हैं। इसी तरह की और कथाएं सुनने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा अवश्य लिखें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।